नमस्ते भ्राता, कैसे हो?
नमस्ते रिहंत, ऑल वेल, आप कैसे हैं?
बस बढ़िया। आपकी पुस्तक काफ़ी समय हो गया वैसे तो पढ़े हुए, पर फिर से पढ़नी पड़ेगी क्योंकि काफ़ी हिस्टोरिकल इसमें आपका एनालिसिस है यहाँ पे।
जी जी। जी।
और हाँ, एक बात ये भी है कि आपको हिंदी में ही बोलना है, ये बहुत रिक्वेस्ट है कि हिंदी में कंटेंट बहुत कम है Sai Deepak का।
जी जी जी। <laughs> ठीक है, ओके
तो ये इसमें आप हिस्टोरियन बने हैं, इसमें आपका जो एनालिसिस पार्ट है जो पहली बुक में हमको काफ़ी अच्छा लगा था, वो थोड़ा मिसिंग है, but fantastic research एकदम से, मतलब आप बता नहीं सकते हो कि हिस्टोरियन ने लिखा है या एक लॉयर ने लिखा है, Which is a credit to you.
जी। जी। correct, thank you ji. Thank you
Thank you so much for writing it. तो मतलब इसलिए थोड़ा डीप डाइव होने वाला है, तो हम uh, शुरू से शुरू करते हैं।
जी।
जैसे हमने पहले उसमें पूछा था कि 1740 से क्यों शुरू होती है ये पुस्तक, तो उसमें था, आपने कहा था पुस्तक पढ़ो, तो हमने पढ़ी, उसमें ये है कि नादिर शाह का सैकिंग होता है दिल्ली का उन्नीस सौ उनतालीस का, और उसके बाद ये दहलवी जो है, ये करेक्टर है जो आता है, तो ये दहलवी का यहाँ पे 1740 ये कहाँ से शुरू होता है, ये वहाब आइडियोलॉजी ये कहाँ से पैरेलल में वहाब जो है सऊदी अरेबिया में थे और ये इनके पैरेलल समकक्ष यहाँ पे कंटेम्प्रेरी भी हैं दहलवी, तो इन दोनों का ये साथ में पढ़े भी हैं, हो सकता है कि पढ़े हों क्योंकि यह सऊदी अरेबिया गए थे 1730 से 1732 तक, और वहाँ से आने के बाद इन्होंने ये वहाबियाइजेशन शुरू किया।
जी। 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 करेक्ट। जी जी।
तो ये थोड़ा प्रोसेस यहाँ से शुरू कर लेते हैं।
तो आपने ओपनिंग में जो स्टेटमेंट दिया था तो उसका मैं थोड़ा एक्सप्लेनेशन दे देता हूँ। देखिए, इशू ये है कि पहला पुस्तक अपने आप में बहुत सारे थियरी को कंटेन करता है, तो वो एक पृष्ठभूमि बन जाता है जिसके संदर्भ में आपको फैक्ट्स को समझना पड़ेगा। तो मुझे फैक्ट्स में घुसने से पहले लोगों को एक चश्मा पहनना पहनाना था, तो पहला पुस्तक वो चश्मा है। और अब हम ये कह रहे हैं कि इस चश्मे को पहन के आगे के जो स्टोरी है अब इसको आप सुनिए। And when you are trying to narrate a story, जब आप एक कथा सुना रहे हैं, जितना हो सके आप तथ्यों को आगे रखिए, प्रमाण को आगे रखिए, अपने आप को थोड़ा पीछे कर लीजिए। That is been the training in this. And संविधान के बारे में पूरा डिस्कशन अभी मैंने शुरू नहीं किया है, क्योंकि 1919 एक्ट के बाद अगला एक्ट आता है 1935 का, तो वहां तक की जर्नी तो इस, इस पुस्तक में तो हुई नहीं है, तो ये 1924 के दिसंबर में ख़त्म हो जाती है।
हम्म।
तो मेरा जो रोल है फिर से उभर आएगा तीसरे पुस्तक के शायद लास्ट सेक्शंस में।
हम्म।
तब तक हिस्ट्री को मैं रखे जाऊंगा, क्योंकि प्रिडोमिनेंटली मेरा कंट्रीब्यूशन क्या है इस एक्सरसाइज के द्वारा कि संविधान को आप इतिहास से अलग मत देखिए, तो इतिहास को पहले समझने की कोशिश की जानी चाहिए। तो ये एक्सरसाइज तो कंटिन्यू होगा।
ना मैं अपने आप को हिस्टोरियन समझता हूँ, ना मैं अपने आप को एक ट्रेंड स्टूडेंट ऑफ हिस्ट्री समझता हूँ, बट एक लॉयर होने के नाते, और वो भी संविधान, लेट्स से कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ मेरा एक स्पेसिफिक एरिया ऑफ प्रैक्टिस है apart from other commercial areas, तो इट बिकम्स इंपॉर्टेंट कि मैं इतिहास को ठीक से समझूं, तो उसको मैं पहले लोगों के सामने रख रहा हूँ।
हम्म।
So that's the answer. Now coming to Dehlavi and Wahab, I have referred to a couple of journal articles, scholarly articles, जो रेप्यूटेड जर्नल्स में पब्लिश हुए हैं और जहाँ पे बहुत डीप डिस्कशन होता है कि वहाब और देहलवी शायद एक ही कक्षा में पढ़े हों, जहाँ पे इनको हदीस एक ही टीचर ने सिखाया हो हिजाज में।
हम्म।
तो उसके मैंने फुटनोट्स दिए हैं। एविडेंस इसमें कंक्लूसिव हो या ना हो, बट ऑलमोस्ट कंक्लूसिव है कि ये समकालीन हैं ही और they were students at the same time for the from the same teacher, almost possible. Because you see हदीस का जो uh, स्रोत माना जाता है या फिर it's like the fount is Hejaz.
हम्म।
Okay, so that is seen as the the Makkah of uh, Hadith in that sense. So इन दोनों के बारे में uh, मैंने और थोड़ा पढ़ने की कोशिश की, तो फुटनोट्स में अगर आप देखेंगे, रादर एंड नोट्स में, you will find at least two और थ्री आर्टिकल्स जो सिर्फ इसी मुद्दे पे है कि इन्होंने कहाँ पढ़ा।
हम्म।
तो वहाबी डॉक्ट्रिन में एंड तरीका Mohammadiya, which is the doctrine, actual name of the doctrine of Dehlavi, इन दोनों के बीच में इतनी सिमिलैरिटीज कैसे हो सकते हैं? Now when they live in the same period, when they have studied in the same place, at least this much is clear that उनको जिसने सिखाया है शायद वो यही बिलीफ को शेयर करते हैं, या फिर Dehlavi has come as a person who has been heavily influenced by Wahab. इतना तो आपको याद रखना चाहिए when you are reading the book, no, Dehlavi sees himself as an Arab, and as an Arab he is living in a non-Arabic land.
हम्म।
तो उनके अंदर ना अरेबिया को यहाँ रिक्रिएट का, रिक्रिएट करने का जो एंगस्ट है, जो एंग्जाइटी है, बहुत ज़्यादा हो जाता है।
हम्म।
So obviously an Arab living in Bharat will see the Arab living in Arabia as the purer Arab.
<laughs> हम्म।
ठीक है, चाहे दोनों अशरफ हैं, लेकिन ये दर अल हर्ब में अशरफ है, वो दर अल इस्लाम में अशरफ है, तो उनके बीच का ये एक फर्क हो जाता है।
हम्म।
It's almost like NRI seeing the uh, Hindus of Bharat as being closer to the tradition than themselves. In that sense, ये एक कंपैरिजन हो सकता है। Now, the best part of Dehlavi is no beating around the bush whatsoever. ये घूम फिर के बात ही नहीं करते हैं, सीधा बोल रहे हैं मैं अरब हूँ, मेरे जितने भी दादा परदादा हैं सारे अरब हैं, मैं अपने आप को भारतीय नहीं मानता।
मेरे मुताबिक कुरान और हदीस से जितना भी मैंने पढ़ा है, पूरा जो संसार है, जगत है, इसको मैंने दो हिस्सों में बांट दिया है।
हम्म।
एक है मोमिन, दूसरा है काफिर। ओके, एंड खिलाफत का कॉन्सेप्ट होना किस लिए ज़रूरी हो जाता है? क्योंकि मैंने अहमद शाह रंगीला और ऐसे बादशाहों को देखा है जिनके लिए ना सुन्ना में कोई इंटरेस्ट है, जिनको ना कुरान में कोई इंटरेस्ट है, जिनको सिर्फ, uh, लेट्स से एक कलरफुल लाइफ, एक रंगीले लाइफ को जीने में इंटरेस्ट है। एंड देयरफॉर एक खिलाफत का होना both from, uh, spiritual perspective and, uh, uh, let's say worldly perspective कितना इंपॉर्टेंट है। ये सारे जितने भी बुनियादी कॉन्सेप्ट्स हैं, इसका foundation, uh, it's not exactly the medieval period, it's closer to the British period. तो इसको मैं कहूँगा नियर कॉलोनियल पीरियड के टाइम पे अगर किसी ने एक कॉम्प्रिहेंसिव, uh, लिटरेचर के द्वारा सामने रखा है, it is Dehlavi.
हम्म।
Now obviously Dehlavi is taking the work forward of Syed Ahmad Sirhindi, उसको भी मैंने वहाँ पे रेफर कर रखा है। But you see, Akbar was such a powerful emperor, तो उस टाइम पे उलेमा को उनको अपोज करना बहुत मुश्किल हो जाता है, because one people will say because of him यहाँ पे मुगल परचम जो है या इस्लाम का परचम जो है यहाँ पे खड़ा है, ये फैल रहा है, आप इनके साथ छेड़छाड़ मत कीजिए। If he has certain quirks, indulge it. At the end of the day we need to make sure that Darul Islam continues.
और अकबर ज़्यादा एंटरटेन भी नहीं करता था इन लोगों को।
नहीं करता था। See, there may be some element of truth in terms of his flirtation with other religions, but Islam was the primary faith system even for Akbar, cannot be denied. वरना ये क्या है दीन इलाही, ये नाम क्या है, right? Ilahi, the moment you come, you're obviously referring to the Abrahamic god, Elohim, Allah, whatever you call him. So that's one. But by the time you come to Dehlavi, you are effectively looking at a पूरी तरह से खोखला हो चुका है मुगल सल्तनत।
हम्म।
ये it is no more in the form of an empire. ये सिकुड़ सिकुड़ के पूरी तरह से ये दिल्ली, शाहजहानाबाद यहीं पे रह जाता है।
दिल्ली से पालम।
That's it.
Hmm.
Maximum beyond that it's nothing. And Nadir Shah ने तो पूरी की तरह मतलब ऐसी की तैसी करके वो गया था। So frankly speaking, it was a local chieftain who was living on the currency of his past. That's it. So there is a lot of angst. मेरे कालखंड में ये सब हो रहा है। My grandfathers used to compile, uh, the Fatwa Alamgiri for Aurangzeb, who was the wali.
हम्म।
कहाँ से कहाँ आ गए। ओके? तो उस गुस्से से ही आदमी आगे जा रहा था। तो उसके नज़र में जो भी उसको लगता है as the future hope of Islam, he is trying to write to them, तुम आ जाओ, तुम इसका झंडा फिर से फहराओ। He is writing to Herat, he is writing to Turkey, he is writing to Nizam, he is writing to Ahmad Shah Abdali.
This is very very critical. ये समझना इसलिए बन जाता इंपॉर्टेंट हो जाता है दैट उलेमा का जो रोल है, जो हमें लगता है इट्स वेरी कंटेम्प्रेरी, और अगर उलेमा नहीं होते तो गंगा जमुनी तहजीब की धारा यहाँ पे भारत में बहती होंगी एंड ऑल दैट, ये कितना खोखला थिंकिंग है, it comes from there.
Hmm.
And Dehlavi's impact on Bharat is is very poorly understood according to me. If you look at every major seminary in Bharat, जो इस्लामिक सेमिनरी है, वो कह रहे हैं that Dehlavi is our रहनुमा, he is the guide, he is the intellectual father of our movements, चाहे वो देवबंद है या anybody.
हम्म।
So therefore, according to me, we should spend more time in understanding Dehlavi's worldview, and we should look for all, let's say, uh, uh, evidence कि इसके जितने भी सोच थे इसको उन्होंने कैसे इंप्लीमेंट किया है।
Hmm.
टू बेसिक चीज़ें जो भारत को सीधा इम्पैक्ट करती है, in fact three three things. One, the clear prohibition कि मोमिन और काफिर के बीच के बीच में कोई ताल्लुकात नहीं होने चाहिए, and what kind of treatment must be meted out.
हम्म।
Two, कि भाषा कितनी इनके लिए इंपॉर्टेंट थी, फारसी हो या लेट्स से उर्दू और even Arabic for that matter, जिसको इन्होंने किसी और कल्चर से अपनाया वो उसको कैसे इस्लामिक कल्चर के अंदर पूरी तरह से मिक्स कर देते हैं, so that it is no more separable from Muslim culture. That's two. Three, the most brilliant aspect of Dehlavi is, तब तक भारत के जो मुसलमान थे, जो यहाँ के लोकल कन्वर्ट्स थे, इनको हिंदुओं की तरह ही ऑलमोस्ट ट्रीट किया जाता था, just marginally better than them. Okay, no official positions almost in the Mughal Darbar because it was full of Turks, Afghans, Yemeni Arabs, Persians and all that.
हम्म।
Not Indian Muslims. Okay, at least not what we know as the Bharatiya subcontinent. He realized कि ये जो एक मास है, इस ये एक अनटैप्ड रिसोर्स है, इसके अंदर जो पोटेंशियल है मुझे इसको जागरूक करना पड़ेगा, क्योंकि हमारे जो अशरफ हैं ये अभी पी रहे हैं और अय्याशी कर रहे हैं, तो मुझे किसी भी हालत में I I have to divert my energies differently.
हम्म।
Therefore, he was among the first persons to convert, uh, or rather translate the Quran from Arabic to Persian, ताकि लोग इसको समझें।
हम्म।
And uh, because you see, अगर वो सोल्जर हो या कोई कॉमनर हो या नया कन्वर्ट हो, वो अरबी थोड़ी सीखेगा, उसको समझ में थोड़ी आएगा। And by that time, Farsi had become the official language thanks to the imposition by the Mughal Empire. And it was the official language of transaction, communication, जितना भी हो, टैक्सेशन से लेके हर चीज़ में, whatever we use in terms of, let's say, court procedures today, uh, when you say uh, Nayab, Tehsildar and all that, यहीं से तो ये सारे वर्ड्स आते हैं। Even for that matter, Kharif and uh, Rabi, ये कहाँ से आते हैं?
हाँ, रबी।
भारत के थोड़ी है। That clearly shows the entrenchment of the language.
तो he decides that why should only Farsi be limited to official communication, इसको मैं रिलीजियस के लिए भी मैं यूज़ कर लेता हूँ। He does that
तो उसने समझा कि जो भाषा है वो एक लेंस है।
hundred percent he understood it. भाषा और संस्कृति या सभ्यता उसके साथ जो रिलेशनशिप है उसने ब्यूटीफुली उसने समझा है।
हम्म।
Three is the concept of a caliphate या खिलाफत, इसका इंपॉर्टेंस क्या है। एंड फोर, वेरी इंपॉर्टेंट, जिहाद का जो इंपॉर्टेंस है इस्लामिक वर्ल्ड व्यू में। सो इट्स लाइक दिस, जिहाद को आप you can think of it as either the howitzer और द ए के फोर्टी सेवन। उसका काम होता है इस्लाम के मार्ग को प्रशस्त करना, विच मीन्स जो भी बाधाएं हो उसको हटाओ। And therefore jihad is legitimately the means to create a new Islamic world order.
Hmm.
So अगर कोई आके कहता है जिहाद इस अंदर के इससे इससे लड़ाई करो, उससे लड़ाई करो, बेकार की बातें मत करो तुम, ये आदमी कह रहा है, तुम इससे ज़्यादा कुरान और हदीस तो जान नहीं सकते हो। The man who is seen as the forerunner of all the major seminaries in Bharat which are Islamic in nature, आप उससे ज़्यादा थोड़ी आपको इस्लाम के बारे में पता होगा, राइट?
और जो वो कहता है कि मैं तो जो अल्लाह का इस्लाम है या जो मोहम्मद का इस्लाम है वही मैं स्थापित करना चाह रहा हूँ, वही लेके चल रहा है, तो वो करेक्ट इंटरप्रिटेशन जो पूरी, अ, इस्लामिक सोसाइटी है भारत की वो मानती है।
करेक्ट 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 मानती है। और वो मिडल ईस्ट से पढ़ के आया है, हिजाज से पढ़ के आया है।
हम्म।
So in one of my Twitter debates with I think even Anand Ranganathan and I had entered into a debate with Shri Tarek Fatah on this कि जो आप कहते हैं कि अल्लाह का इस्लाम मुल्ला का इस्लाम ये डिफरेंस है, क्या फ़र्क है थोड़ा समझा दीजिए। मुल्ला का इस्लाम कहाँ से आता है, उसका भी तो कोई बेसिस होगा, क्या डॉक्यूमेंट है जिससे जो मुल्ला का इस्लाम आप कह रहे हैं कि ये अलग है? Because their entire attempt is reinterpret the Quran.
Hmm.
Okay, then at least admit that you are re- reinterpreting it to suit the current times.
Hmm.
But जो एस्टैब्लिश्ड इंटरप्रिटेशन है, जो सुन्ना के बेसिस पे है, उसका आपके इस्लाम से कोई लेना देना नहीं है। You are reinterpreting it, you are reinventing, that's a different thing. At that stage I think Shri Tarek Fatah effectively said, इससे ज़्यादा तुम मुझे पुश करोगे तो आपकी जीवन पे भी आँच आएगी और मेरे पे भी। I said, okay, that's, that's very honest of you to admit that these are the realities which are forcing you to take this reinterpretation, वरना आप खुल के इसका खंडन नहीं कर पाएंगे।
हम्म। ताकिया। आ, इसमें इसके बाद एक और महाशय आते हैं, आ, बरेलवी, जिन्होंने सिस्टमाइज किया इस चीज़ को, पूरे नेटवर्क बनाया नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस से लेके बंगाल तक, जो जिहादियों का नेटवर्क कह सकते हो आप, वहाबियों का नेटवर्क कह सकते हो।
बरेलवी, करेक्ट करेक्ट,
और उसने एक लाख जिहादियों को इकट्ठा किया, लड़ाई के लिए इंस्पायर किया। जो सिख एम्पायर है, जब महाराजा रंजीत सिंह थे जीवित थे तब तब उनके खिलाफ उन्होंने जिहाद छेड़ा।
Ranjit Singh, करेक्ट, करेक्ट करेक्ट
और ये सारा जो सेंटर बनता है वो बालाकोट में बनता है, जिसको हम अभी एयर एयर स्ट्राइक्स जो हुए थे Pakistan के खिलाफ उसके लिए जाना जाता है।
करेक्ट जी जी जी।
तो उसके बारे में थोड़ा प्रकाश डालिए, उसके बारे में समझाइए कि बालाकोट का क्या महत्व है और बरेलवी का इस पूरे मूवमेंट में, वहाबी मूवमेंट को सिस्टमाइज करने में।
So you think of Barelvi, Sayyid Ahmad Shahid और Sayyid Ahmad Barelvi as the implementer of Dehlavi's vision.
हम्म।
जो भी दहलवी की सोच थी इसको जमीनी स्तर पे पूरी तरह से इम्प्लीमेंट और अमल करने का काम जो है वो बरेलवी ने किया था। भारत के ऐसे बहुत कम दिशाएं हैं जहां पे बरेलवी का इम्पैक्ट नहीं है आज भी। Okay, and we are not looking at just Bengal to North West Frontier, Madras, Bombay, Hyderabad, Malabar, Patna, specifically East Bengal which is now Bangladesh.
यहाँ तो शायद ऑफिशियल सेंटर्स बने थे और इसके बाद तो आसपास तो फैलना ही था।
ऑफिशियल सेंटर्स, ये करेक्ट, ये स्लीपर सेल्स नहीं थे, ये प्रॉपर सेमिनरीज थे।
हम्म।
उसके बाद जब इनको जिहादियों को इकट्ठा करना था to send to North West Frontier Province, पहले सिख एम्पायर के साथ लड़ने के लिए, उसके बाद ब्रिटिश एम्पायर के साथ लड़ने के लिए, पूरा सिस्टमैटिक नेटवर्क। सो पहले पुस्तक और दूसरे पुस्तक के बीच में मेरी सोच में क्या अंतर आया इसको पढ़ने के बाद मैं आपको समझाता हूँ। तो पहले पुस्तक लिखने के समय मैंने क्या कहा था आपसे कि यूरोपियन क्रिश्चियन जो है और थोड़ा सिस्टमैटिक है, लेकिन जो इस्लामिक इन्वेडर है वो तलवार उठाता है, मारकाट करता है।
हम्म।
I don't disagree with that statement, but मारकाट करने वाला होता है राजा, लेकिन फर्टाइल ग्राउंड जो बनाता है वो उलेमा का काम होता है,
हम्म।
जो पहले जाके लोगों के अंदर इंडोक्ट्रिनेशन करते हैं, उनको एक इंस्पिरेशन देते हैं कि ये करने पे क्या होगा, जन्नत नसीब होगी या फिर कुछ और होगा। ऑल that जो आज आप देख रहे हैं
शत्रु बोध के जो बीज हैं वो डाल।
बीज है वो उन्होंने डाले थे।
हम्म।
सो, तलवार उठाने तक के जितने भी कदम होते हैं ये इनका काम होता है। उसका जो इंस्पिरेशन होता है और उसका जो जोश होता है ये भर देते हैं। So what is Syed Hafiz doing? Hafiz Saeed doing is exactly the same thing, right? Mangalore में जो हो रहा था या हो रहा है अभी, उसके रूट्स वहां भी हैं। The one thing that I must clarify before I proceed is, इस चर्चा से लोगों को ये नहीं uh, सोचना चाहिए कि अगर आपने वहाबी इस्लाम को एड्रेस कर दिया तो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी।
हम्म।
नो, वहाबी इस्लाम और इस्लाम में ज्यादा कोई अंतर नहीं है, क्योंकि वहाबी इस्लाम सिर्फ ये कह रहा है कि आप उसी इस्लाम को सही इस्लाम मानेंगे जो पहले फॉलो होता था।
जो अर्ली कन्वर्ट्स फॉलो करते थे। So go back to the roots, go back to the basics. ये है इनका रेफॉर्मेशन। इनका रेफॉर्मेशन आगे जाना नहीं है, पीछे जाना है।
हम्म।
Okay, to go back to the seventh century. So when you look at that, you will realize that इसका कोई काट नहीं है, which is to say that this understands only the language of force perhaps, because when someone says कि जिहाद इस, इस पूरे वर्ल्ड व्यू का, वर्ल्ड व्यू को हिंदी में क्या कहेंगे आप, इस विचारधारा का, let's put the, let's use the word विचारधारा का जो है एक, अ, नींव है, it is one of the foundation stones, and you are asking people कि आप जिहाद को पूरी तरह से इसमें से हटा दो, इट्स नॉट पॉसिबल।
हम्म।
तो उनके हाथ में कुछ बचेगा नहीं। आप उनसे कह रहे हैं कि आपके सोच का जो सेंट्रल इशू है या सेंट्रल बिलीफ है उसको आप छोड़ दो, कैसे छोड़ सकते हैं? Not possible. So you are looking at the problem in a, in a very wrong way, and therefore in the introductory portions of the book मैंने बोला है वहाबी इस्लाम और इस्लाम में अंतर क्या है। There is no such thing as Indian Islam. On this I will still quote, uh, Doctor Ambedkar to some extent, where he clearly says the presence of Indian Islam is proof of the fact that the Hindu convert has not converted fully.
Hmm.
Conversion का जो प्रोसेस है वो पूरी तरह से खत्म नहीं हुआ है। मैं भी वही कह रहा हूं इसमें।
हम्म।
इस प्रोसेस ऑफ कन्वर्शन को पूरा करने के लिए वहाबाइजेशन जरूरी बन जाता है, ताकि जो संस्कृति के बाकी, जितने भी परतें बाकी रह जाती हैं उसको पूरी तरह से हटाओ, तब जाके तुम पु-, पक्के मुसलमान माने जाओगे।
हम्म।
So the existence of any such version of Islam has to negate the existence of Ganga Jamuni Tehzeeb. दोनों एक साथ नहीं रह सकती है। ओके, अगर आपका ये कहना है नहीं तो this is only a fringe, this is a minority, read the literature. Lakhs of people from across the country जहां भी ये जाते हैं, Barelvi is almost seen as a reincarnation of the first person. You know how and why? Barelvi could not read or write, just as the first person. तो इनके लिए ये माना जाता है this is proof of divinity
अच्छा।
and he is the second messenger. इस पे इतना con-, ये कंट्रोवर्सी हुआ था। So the inability to read and write is seen as a particular trait of divinity.
Hmm.
That बरकत है. And that is then, how do I put it? That itself becomes, it's almost as if Immaculate Conception Jesus के लिए जो बन जाता है, कॉलिंग कार्ड बन जाता है, that mother was virgin and ये ईश्वर ने कुछ किया था और हो गए बच्चा. That is almost the similar calling card for this person.
Hmm.
The, the welcome that he gets in Patna, the welcome that he gets in the, uh, Uttar Pradesh heartland जो हम देख रहे हैं, okay, जो आज वेस्टर्न उत्तर प्रदेश माना जाता है, in all these regions, unimaginable.
I hope that someone actually reads the literature on the Wahhabi movement, but most importantly comes out on deeper literature on Barelvi's contributions.
Hmm.
So यहाँ पे मैंने बीज बो दिए हैं ताकि कोई इसको और आगे लेके जाए। मेरे पास इतना ना टाइम है ना इतना नॉलेज है। So Barelvi single handedly put together the first systematic jihadi infrastructure across the country, which no other Islamic ruler or ulama had done before.
hmm.
ये याद रखना जरूरी है क्योंकि जो भी कॉन्कर करता था वो एक रीजन में सीमित हो जाता था।
हम्म।
भारत के अंदर सारे मुसलमानों को सेमिनरीज के नेटवर्क के द्वारा अगर किसी ने जोड़ा है ठीक से, वो है बरेलवी।
इसके लेकिन ये ख़त्म नहीं होता, ये सिलसिला ख़त्म नहीं होता। दहलवी आते हैं, बरेलवी आते हैं, उसके बाद देवबंदी, फिर अलीगढ़।
That's the brilliance.
ये ये क्या है? इनको कभी यूनिटी का वो नहीं रहा क्या कि हमको सबको एक एक झंडे के नीचे यूनाइट होना है? ये बार बार नई नई ऑर्गेनाइजेशन क्यों करते हैं? इनको बोलते नहीं कि भाई आप डिवाइड कर रहे हो सोसाइटी को, एक झंडे के नीचे आ जाओ, यूनिटी होना चाहिए, आप अलग बोल रहे हो, आप थोड़ा अलग बोल रहे हो।
मैं बता brilliant question. I understand the point exactly that you making. ये जो हमारा ग्रैंड यूनिटी का जो विजन होता है ना, कि आप सारे लोकल आइडेंटिटीज को मार दो, जला दो, दबा दो, गाड़ दो, तब जाके एक हिंदू यूनिटी आएगा।
हम्म।
कुछ तो सीखो उनसे। The best part about <laughs> so the other day I was thinking of it, achanak I had this uh, this line that entered my head, which is, jihadis are divided by Islam but united by hatred of the kafir.
हम्म क्योंकि वो तो एक फीचर है।
That's a feature, which is to say they are not united by Islam. They are divided by Islam because each of them is fighting for their own sect. Each of them is fighting for their own, their own uh, Islamic sampradaya in that particular sense. I don't want to use the word sampradaya for them, but still, for their own denomination.
hmm.
But काफिर को देखते ही सबके अंदर जो जोश पैदा हो जाता है, that is शत्रुबोध।
हम्म।
यहाँ पे जो बात चलती है ना, संगठन और शत्रुबोध साथ में साथ में जाना चाहिए। संगठन का मतलब है कि सब कुछ तोड़ दो, अतीत का जितना भी है उसको पूरी तरह से तुम जला दो। That seems to be the brilliant mindset of some geniuses sitting on Twitter. I mean, like, uh, can you see what's happening exactly? That is competitive jihadism at work. And we want competitive Hindutva at work, which means every sampradaya should say, I will take forward the Hindu vision. And they must be very clear as to who is the outsider. There may be a few insider outsiders because of the Sampradayik vision. But you should realize this is not the problem.
Hmm.
That will be a, a battle of propagation and ideas. But with him, it's not a battle of propagation and ideas. Not at all. He doesn't look at it at हम बैठ के संवाद करेंगे। संवाद उसके बीच में होता है जो सम हो, वो आपको सम ही नहीं मानता है, कहां से संवाद होगा, right?
हम्म।
So that discussion is very different. And how Balakot में जब शेर सिंह इनका सर अलग कर देते हैं बरेलवी का, how it becomes the shrine.
And वहां से कैसे वो ट्रेनिंग कैंप बन जाता है and how the Swat Valley, which is where Malka Sitra and all these places are currently located, and which is where Taliban finds its strongholds and, and all the Haqqani networks are located there. It goes back to this man.
Hmm.
The best part is Pakistanis have written books on this. I'm quoting Ayesha Jalal significantly in this from her book Partisans of Allah. I'm not inventing stuff. So मैंने उनको कोट कर रखा है और एक्सट्रैक्ट भी कर रखा है.
Hmm.
So one, understand how this works, and two, is it the case that all the followers of Barelvi or Dehlavi are united in the vision? No. In terms of what is Islam? वो एक दूसरे के खिलाफ जो है फतवे जारी करते रहते हैं।
हम्म।
तुम कुत्ते हो, तुम नॉन इस्लामिक हो, ये एक दूसरे को बोलते रहते हैं। बट when they realise काफिर है कोई और है, नहीं ये ज्यादा कुत्ता है, इसको पहले मारो। <laughs> That is Shatrubodh.
हम्म।
That is the definition of an out group. So to answer your point differently, once I explain this, my contribution is to show the stupidity in our psychology and understanding human psychology. That's where my contribution comes. अगर मैं ये नहीं, अ, मैंने ये बात इंडिपेंडेंटली कही होती, I don't have any examples to offer, right? We are being told that Hindutva is a resistance to what is happening to us and what's been happening to us for at least 1200 years now. Now, if that is the case, learn a few things from what they have done as well, because you're resisting something.
हम्म।
जिन चीज़ों को आपको पहले करने की ज़रूरत नहीं पड़ी, आज आपको करना पड़ रहा है। You're, you're forced to identify yourself as a Hindu as opposed to being identified as a dharmika who subscribes to a particular sampradaya because of the need for an umbrella identity.
Hmm.
Otherwise, we were organic sampradayas across the place. I'm not saying we were not united. We were united by dharma, but we didn't feel the need to call ourselves Hindus because we are not Muslims, because we are not Christians. इस negationist identity को हमें अपनाना पड़ा only because of them.
मैं इसमें एक और कंट्रीब्यूशन जो आपका मानता हूँ लीगल फील्ड में, वो ये है कि जो बरेलवी और इन्होंने जो नेटवर्क खड़ा किया था जिहादियों का, वहाबियों का, वो जब ब्रिटिशर से लड़ना शुरू करते हैं, जब सिख एम्पायर ख़त्म हो जाता है, जब ब्रिटिशर्स आ जाते हैं सत्रह सौ नहीं, अठारह सौ एटीन फोर्टी सेवन के बाद जब शुरू होता है इनका, तो वहाँ से 1870 में जो सेडिशन लॉ लेके आते हैं।
1847.
सेडिशन लॉ एक तरीके से कह सकते हैं कि पहले से था, सेक्शन 121 जो है उसमें था कि अगर क्वीन के खिलाफ कोई भी है तो वो एक सेडिशन है, लेकिन फिर ये 124 ए लेके आते हैं।
Correct. Correct. Correct.
तो ये आपका एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन मैं मानता हूँ कि आज के जो पार्लेंस में हम बोलते हैं कि अरे ये तो रेवोल्यूशनरी जो थे, फ्रीडम फाइटर्स जो थे, उनको रोकने के लिए ये सेडिशन का लॉ लेके आया था, ये कॉलोनियल सेडिशन का लॉ है, इसको हटा देना चाहिए।
Right. हाँ.
तो यहाँ पे एक आपका बड़ा कंट्रीब्यूशन है कि ये जिहादी जो ये बरेलवी वाले जिहादी थे, ये जो नेटवर्क था, इसको काउंटर करने के लिए ये ब्रिटिशर्स 124 ए सेक्शन 124 ए लेके आए थे।
करेक्ट. करेक्ट. अब आप इस, इस सिलसिले में या फिर इस संदर्भ में आप समझिए कि आज के डेट में सेडिशन लॉ के खिलाफ बातें कौन कर रहा है?
हम्म।
वो जो जिहादी है या फिर जो जिहादी का सॉफ्ट समर्थक है, which is the left. So that is clear. So the left is effectively useful idiots who are doing the job of the jihadis, which has been going on since 1863.
Useful idiots भी हैं। Hmm.
I'm not going to defend everything that the British man did, but he may have done something in his interest which is now working for our interest.
हम्म।
इसको मैं थोड़े कहूंगा डीकोलोनियलिटी के नाम पे इसको भी हटा दो। <laughs> डीकोलोनियलिटी का मतलब ये नहीं है कि दिमाग छोड़ दो, राइट?
हाँ।
जहां पे आपके स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट जो है, लेट्स से उसकी पूर्ति होती है, उसको पकड़ के रखो।
हम्म।
सेडिशन लॉ जरूरी है, इसलिए मैंने हमेशा ऑन डिबेट्स ये कहा है आपको सेडिशन लॉ में डुप्लिसिटी को हटाना है। इसका मतलब ये है कि यूएपीए भी है, 124A भी है। जो काम 124A कर सकता है आईपीसी के अंदर, उसके लिए फिर से आपको यूएपीए की जरूरत क्यों पड़ती है?
हम्म।
इसका जवाब दीजिए। लेकिन अगर कोई कहता है ना यूएपीए में होना चाहिए ना 124A में होना चाहिए, मान लो कि इसके तार कहीं और जुड़े हैं।
हम्म।
But I need to give one clarification before I am accused of let's say killing Hinduism and all that. भैया मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि हिंदू धर्म था नहीं, मैं ऐसा कुछ नहीं कह रहा।
हम्म।
मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि संप्रदायों को हिंदू धर्म के छत्र छाया के नीचे ज्यादा आना पड़ता है क्योंकि आप सबको वो काफिर मान के एक एक करके आपको मार रहा है। उसके आने से पहले और उसके आने के बाद भी आपको जोड़ता है धर्म का सूत्र, उसमें तो कोई डाउट ही नहीं है। I am not saying any of that, but you are forced to subscribe greater to the larger identity, which is the Hindutva identity, because of the fact that you're being singled out and killed one after the other.
Hmm.
I hope the clarification makes sense, वरना बैठे हैं कुछ लोग इस पे शुरू कर देंगे, ओ साई दीपिका डीकोलोनियलिटी का मतलब ये है कि हिंदू धर्म था ही नहीं। शुरू
अरे आपका तो मतलब ये भी है कि रेलवे को भी हटा देना चाहिए।
एग्जैक्टली, रेलवे हटा दो, टेलीग्राफ हटा दो, पोस्ट हटा दो।
<laughs>
अरे व्हाट आर यू सेइंग?
अ, इसमें टू नेशन जो थ्योरी है उसमें हमारे तरफ के भी और बाहर के भी बुद्धिजीवी अलग-अलग तरीके से बातें करते हैं।
जी जी जी
आपने तो कितने पन्ने इसके ऊपर डेडिकेट कर दिए, आपने ये क्यों नहीं कहा कि भाई ये तो टू नेशन थ्योरी जो है, आप भी जैसे ट्विटर पे लोग लिखते हैं कि ये तो तभी लिख आ गया था तब जब इस्लाम बना था, ये तो तभी से है, इसमें क्या डिबेट कर रहे हो ट्यू नेशन, ये तो जब से इस्लाम बना है तब से टू नेशन ही है, दारुल इस्लाम दारुल हरब।
जी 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 जी
तो आप इतना मेहनत क्यों कर रहे हो?
करेक्ट।
आप एक लाइन में क्यों नहीं बोल देते हो कि तब से ये आप इतना स्कॉलरशिप क्यों कर रहे हो भाई?
मैं एक्सप्लेन करता हूँ। वो इसलिए है क्योंकि इसको इस्लाम में ट्रेस करना is simple, but it's also simplistic for a good reason. Because you see, obviously two nation theory के जो जस्टिफिकेशंस हैं, whether it's Uh, Sayyid Shabir Usmani, uh, one of the founders of Jamia Millia Islamia and one of the Quranic justifiers of Pakistan. All of these people are tra- tracing it obviously to uh, the Quran itself. I'm not saying no to that. But you see, uh, when you speak of the Quran and when you speak of the हाँ जब आप कुरान या हदीस की बात करते हैं तो आप पूरी तरह से एक रिलीजियस डिस्कशन में चले जाते हैं।
Hindi Hindi.
लेकिन यहाँ पे डिस्कशन जो है पॉलिटिको रिलीजियस है,
और ये तब शुरू होता है जब नेशन स्टेट के कॉन्सेप्ट आता है।
आता है। एंड ये तब शुरू होता है जब मुगल सल्तनत के जो पायदान है ये हिल रहे हैं।
हम्म।
तब इनको ज़रूरत पड़ती है कि हम एक डॉक्ट्रिनल तौर पे कुछ प्रेजेंट करें जिसका बेसिस कुरान में हो और जो पॉलिटिकल let's say realities को भी मीट कर सके।
हम्म।
तो चाहे वो खिलाफत का जो कॉन्सेप्ट है, जो कुछ भी है, I wanted it to, मैं इसको जोड़ना चाहता था उस प्रॉक्सिमल कॉज के साथ जहां पे ये एक ट्रैक्शन अक्वायर कर जाता है। Okay, let me give you simple example. अगर औरंगजेब जैसा एक टायरेंट, एक बिगट, एक scoundrel for that matter, let me use that word responsibly and deservedly so, अगर ऐसा let's say उसके जितने भी डिसेंडेंट्स थे वो वो भी उसी की तरह होते, तब दहलवी की क्या जरूरत पड़ती?
हम्म।
क्योंकि वो वही कर रहा था, वही थे।
दहलवियों दहलवियों के बाप तो वही बैठे थे हाँ।
दहलवी का बाप जो है वो इनके लिए फतवा आलमगीर लिख रहा है, which is the basis of Hanafi law.
और उससे याद आता है आपकी जो ओवैसी के साथ <laughs> मतभेद हुआ था।
Exactly. <laughs> So the point is, if the descendants of Aurangzeb had continued the great and glorious tradition of Aurangzeb, you don't need a Dehlavi. Because you don't need a two-nation theory for the creation of Pakistan, because Pakistan was already in existence as long as the Mughal Empire was there.
hmm.
In fact, they, they go to the extent of saying, ये क्या कह रहे हैं? The first Pakistani was who? Muhammad bin Qasim.
हम्म।
क्योंकि इनके हिसाब से जो आके पहले यहाँ पे इस्लाम का झंडा पहले फहराता है वो हमारे लिए सबसे पहला पाकिस्तानी है, क्योंकि उसने भारत के अंदर इस्लाम को फैलाना शुरू कर दिया, इस्लाम की रोशनी उसने फैला दी। If that is their way of looking at it, then you have to ask yourself, okay, तो दहलवी इतना इंपॉर्टेंट क्यों बन जाता है? Someone has to be able to say कि मैं अभी आपके सामने सॉल्यूशंस प्रेजेंट करूंगा, एंड वो सॉल्यूशन के तौर पे दहलवी प्रेजेंट करता है और उस सॉल्यूशन को इंप्लीमेंट करता है ये आदमी Barelvi.
हम्म।
So which is why Pakistan का सबसे प्रॉक्सिमल कॉज आप आराम से कह सकते हैं कुरान है। You can say that in the sense root cause वो हो सकता है, बट प्रॉक्सिमल कॉज वो नहीं होगा हिस्ट्री के तौर पे।
हम्म।
There is a difference between root cause and proximal cause.
तो ये एक एक, एक काफ़ी अच्छा अंतर भी है कि एक आइडियोलॉजिकल आपका सेपरेशन ठीक है, अंडरस्टैंडिंग वो होनी चाहिए कि वहाँ से आता है, बट आप एक एज अ हिस्टोरियन आप ट्रेस कर रहे हो उस चीज़ को तो आपको वो डालना पड़ेगा वो हिस्ट्री।
Correct, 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 correct. क्योंकि What is the immediate trigger
हम्म।
जिसके वजह से ये पूरा मूवमेंट शुरू हो जाता है? It's not the existence of Islam, it's the problem that the Mughal dynasty is no more able to protect Islam in this part of the world.
ठीक है, तो मतलब ये बात आप कहना चाहते हैं कि जो सावरकर है वो टू नेशन थ्योरी के प्रोपाउंडर या पहले पहले देने वाले नहीं थे।
That's why. बिल्कुल नहीं, ये तो बच्चे थे।
<laughs>
I am saying Savarkar was a child when Syed Ahmad Khan died.
hmm.
And uh, that's what I said. Savarkar was 15 years old when Syed Ahmad Khan died in 1898. I think that's what I put recently जब जयराम रमेश ने जो ब्रिलियंट ट्वीट डाला था, तो मैंने कहा ये ट्रिक क्वेश्चन है।
हम्म।
Neither is Syed Ahmad Khan the founder of the two nation theory, nor is Savarkar. Founder of the two nation theory is Syed uh, uh, Ahmad Sirhindi, followed by Dehlavi, followed by Barelvi, and obviously all of them go back go back to the root cause. But in terms of immediate, let's say, uh, triggers, ये हैं। सैयद अहमद खान को क्रेडिट आप इसलिए देंगे, उनको श्रेय इसलिए देंगे कि नेशन स्टेट का जो कॉन्सेप्ट है वो यूरोपियन वर्ल्ड व्यू में आ चुका है, उसकी वजह से भारत के अंदर आ चुका है।
हम्म।
Which is why nation state का मतलब क्या है? एक रेस है, एक जाति है, उसका एक अपना स्टेट है। That is actually meaning of nation state.
Hmm.
Nation is defined as a community having a homogeneity in some sense.
Hmm.
But primarily, when the Europeans look at it, they're looking for racial homogeneity. So, therefore, since you're looking at the nation state uh, concept as becoming the most dominant concept, do Qaumi Nazariya, two nation theory, two different races altogether becomes the way of Syed Ahmad Khan's explanation of why Hindus and Muslims can never be a single nation.
Hmm.
But he is significantly building on Dehlavi, क्योंकि ये दहलवी के सेमिनरी में पढ़ चुके हैं, मदरसा रहमिया के ये प्रोडक्ट है। तो मैंने फर्स्ट चैप्टर के अंत में, ऑलमोस्ट अंत में, before I move to Syed Ahmad Khan, मैंने उसमें लिस्ट किया है उस सेमिनरी के प्रोडक्ट्स कौन कौन हैं, उन्होंने कितने सारे मूवमेंट्स को स्टार्ट किया है, अहले हदीस, so on and so forth, each of these people ये वहीं वहीं के लोग हैं।
हम्म।
So someone who is a product of that particular seminary, इनकी सोच अलग कैसे हो सकती है? इनके दोस्त एक हैं मिस्टर ग्रैहम, जिन्होंने इनके सारे पुस्तकों को उर्दू से इंग्लिश में इसका अनुवाद या तर्जुमा किया था। वो कहते हैं दैट बिकॉज इनके जो दादा परदादा, इनके पिताजी जो हैं, ये मुगल डायनेस्टी के लेट्स से शागिर्द रह चुके हैं, they work for the dynasty, he was deeply affected by the loss of Mughal power.
Hmm.
His father, I think Mir Taqi, was offered the prime ministership of the Mughal Empire, or the dynasty, not empire anymore. And he refuses it, or rather, uh, in that position was then offered to Syed Ahmad Khan, who refuses it. Now, he was among the people जो अठारह के जो रिस्पॉन्स होता है ब्रिटिश का जो रिस्पॉन्स होता है उस उसमें ये बहुत ही डीपली अफेक्ट होते हैं क्योंकि इन्होंने अपने फैमिली मेंबर्स को बहुत खोया था।
हम्म।
And because these guys were trying to revive the Mughal Empire, British ने कहा मारो, क्या मुगल एम्पायर लगा रखा है, मारो सबको। So obviously these guys were like क्या करें अभी, because the British also systematically went about <laughs> destroying all the Mughal monuments जो भी इन्होंने खड़ा किया था।
हम्म।
So I am very clear that Syed Ahmad Khan is not the founder, he is the torch bearer जो इस मशाल को आगे लेके जा रहा है।
हम्म।
सावरकर का टू नेशन थियोरी के साथ कोई लेना देना नहीं है। सावरकर उसके बाद मान लेते हैं ये एक रियलिटी है भारत के लेट्स से पॉलिटिकल रियलिटीज में ये एक सबसे बड़ा सत्य है।
शुतुरमुर्ग की तरह जमीन में गाड़ के नहीं रखना हाँ।
सर को धसाए मत रखो, please be clear about the fact the two nation theory का इजाद मैंने नहीं किया, लेकिन ये मान के मैं चल रहा हूं कि ये एक सत्य है।
हम्म।
और फॉर दैट मैटर जब ये कांग्रेस ये लोग बात किए जाते हैं, Gokhale accepted two nation theory as a reality, which is why he clearly told the British the realities of India warrant separate electorates for Muslims.
तिलक ने भी लखनऊ पैक्ट में मान ही गए थे।
सब लोग मान गए थे by the time Lucknow pact हुआ था, सब मान गए थे। और क्या कर रहे थे, जितने भी लोगों ने लखनऊ पैक्ट पे अपना हस्ताक्षर दिया और उसके लिए अपनी सम्मति दी, all of them then agreed for the two nation theory. जब आप एक कम्युनिटी के लिए अलग से इलेक्टोरल बेस क्रिएट कर जाते हैं तो आप क्या कह रहे हैं? तब बीजेपी कहां था, नागपुर का एस्टेब्लिशमेंट कहां था, संगठन मूवमेंट तो तब it was still in its infancy. Madan Mohan Malviya was part of this, all of these people were part of this.
Hmm.
So this, I am sorry to say, ये पता नहीं कहां से हिस्ट्री पढ़ के आते हैं। Congress is currently indulging in utter irresponsible, disastrous distortion of history and whitewashing of history.
हम्म।
जब सीएए का ये डिबेट चल रहा था पार्लियामेंट में, Shri Kapil Sibal, who I do respect as a lawyer because he is a senior uh, Supreme Court advocate and his advocacy skills are there. किसी के प्रोफेशनल टैलेंट को मैं नकारूंगा नहीं. But he's openly said this, that religion was not the basis of the partition on the floor of the parliament. These are the people who are representing this country.
Hmm.
What is going on?
Two nation theory का जो पहला प्रैक्टिकल इम्प्लीकेशन था अ, वो हमको बंगाल में देखने को मिला।
Partition of Bengal.
बंगाल में वहाबाइजेशन जो था वो चल रहा था। कई आपने अपनी पुस्तक में दिखाया, मैं उसमें नहीं जाऊंगा।
जी.
लेकिन जो बंगाल में पार्टीशन हुआ, पंजाब का भी हुआ था 1901 में, लेकिन वहाँ पे इतना कुछ नहीं हुआ।
Correct
लेकिन जब बंगाल का पार्टीशन होता है तो दोनों ही साइड इमोशंस जो हैं वो एकदम से फ्लेयर अप हो जाते हैं।
करेक्ट
तो ये क्या कारण था कि बंगाल के पार्टीशन पे ही इतना हल्ला हुआ, पंजाब वाले पे नहीं हुआ?
because you see Bengal was the seat of power.
हम्म।
जब तक 1911 में ये डिसाइड नहीं करते हैं कि कैपिटल जो है कैलकाटा से दिल्ली नहीं होगा, तब तक Bengal province is the seat of power, Calcutta is the seat of power. And सारे आपके जितने भी बुद्धिजीवी हैं, आपके रेनेसांस को जो लीड कर रहे हैं, आपके नेशनलिस्ट मूवमेंट्स को जो लीड कर रहे हैं, वो वहीं से तो आ रहे हैं।
हम्म।
So therefore Bengal is more, and not just that, Punjab is largely comprising of a peasant population. मैं ये डिमीनिंग तरीके से नहीं कह रहा हूँ। That is been, it's for business, it's for resources, it's for let's say farmers. Bengal, because of the investment by the British in creating educational institutions, is obviously the seat of the new Anglicized educated Indian elite.
हम्म।
जो यूरोपियन नेशनलिज्म के जितने भी आइडियाज थे, इसको भारत के संदर्भ में इसको अप्लाई करने की कोशिश कर रहे थे। और एक अलग गुट था जो कह रहा था मैं वहां से पढ़ के तो आऊंगा लेकिन मैं दिमागी तरीके से अंग्रेज नहीं बनूंगा। So for instance, lot of these people studied in the in, in London. Uh, Aurobindo also studied in uh, London, but he was not the anglicized, westernized Indian.
Hmm.
He was very clear that the ethos जो ड्राइव करेंगी भारत के स्वतंत्रता संग्राम को, वो भारतीय संस्कृति होगी, भारत की मूल्यताएं होंगी, our thoughts, our beliefs. So therefore Bengal's partition जो है एक बहुत ही critical let's say position acquire कर जाता है because of it being the seat of power.
Hmm.
And while there were administrative reasons, economic reasons to partition, ये भी हैं, वो भी रियलिटीज हैं, उससे there is no point in running away from it, क्योंकि असम को लेट्स से उनके चाय बागानों को डेवलप करने में इनका बहुत हाथ था, तो इसलिए इन्होंने बहुत सारे लेट्स से वर्किंग पॉपुलेशन को, प्रिडोमिनेंटली मुस्लिम्स, उनको उन्होंने वहाँ पे ट्रांसपोर्ट किया था।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये पॉपुलेशन माइग्रेशन ये सब हो रहा था। But when they realise around 1905 1906 कि ये जो मूवमेंट है, it is two groups, one group is the moderates and the other group is the extremists. इनके बीच का डिवाइड ज़्यादा हो रहा है एंड एक्सट्रीमिस्ट्स लोगों पे और हावी हो रहे हैं क्योंकि लोगों को लग रहा है कि मॉडरेट्स जो हैं ब्रिटिश के फेवर में बात किए जाते हैं और ये हमेशा अंग्रेजी में बात करते हैं, इनके सारे डिस्कशंस और चर्चाएं जो हैं अंग्रेजी में होती हैं।
हम्म।
ऐसा लग रहा है ये एक एलीट डिबेटिंग सोसाइटी है जहाँ पे भारत की किसी और का कोई पार्टिसिपेशन ही नहीं है। It was treated as an elite debating society. The Congress was seen like that. तो जब ये हो रहा है, इनको लगा कि किसी भी हालत में इसको तोड़ देना चाहिए, इस मूवमेंट के मोमेंटम को तोड़ना जरूरी बन जाता है।
हम्म।
तो ये आदमी कहता है, कर्जन तोड़ देते हैं इसको। एंड ही एक्टिवली गोस तो इस डिसीज़न के अनाउंसमेंट मतलब उस मंशा के अनाउंसमेंट से लेके अमल करने के बीच में ऑलमोस्ट एक आठ महीने से नौ महीने का गैप होता है। अक्टूबर 1905 को ये हो जाता है। लेकिन ये डिस्कशन ये let's say announce कर देता है अर्ली 1905 में। इस दौरान ये आदमी जाके he makes it a point to appeal to the Muslim population of East Bengal कि मुगल डायनेस्टी के बाद सबसे पहली बार आपके हाथ में अपना एक सूबा फिर से आपके हाथ में आ रहा है।
हम्म।
He is waking up those sentiments. Not waking up, he is fueling those sentiments. They are already awake. They were waiting for an opportunity. एक अपॉर्चुनिटी अवकाश के तलाश में या ताक में जो लोग बैठे थे इनके हाथ में आपने थाली में सजा के रख दिया कि you have been given your own playground now. What is the best evidence of showing that this has uh, effectively inspired that population is the mullahs, the preachers are going from town to town.
Hmm.
We have been promised three months of amnesty. मतलब ना कार्रवाई होगी, ना जेल होगा, ना कोई प्रोसीडिंग्स होगा। लूटो, रेप करो, हिंदू विडोज को उठाओ और उनके साथ निकाह करो। ये ये चलता है। अमेरिकन जर्नलिस्ट नेविंसन, उनके पुस्तक से मैंने इसमें एक्सट्रैक्ट डाल रखे हैं ये दिखाने के लिए कि क्या हाहाकार मचा था वहाँ पे।
हम्म।
This was almost like a precursor to the Direct Action Day riots. So seeing this, अनुशीलन समिति का जो मूवमेंट चल रहा था ये और भी उत्तेजित हो जाता है और इनको समझ में आ जाता है that it's not just going to be a fight against the British man, it's also going to be a fight against the jihadis.
इसमें कांग्रेस का और जो मॉडरेट्स और इनका उस पर लास्ट में मैं पूछूँगा, लेकिन एक हंटर कमीशन से जो रिपोर्ट है उसमें एक बहुत ही इंटरेस्टिंग लाइन है जो कहीं ना कहीं आज भी सत्य है।
Hmm. Hmm.
तो उसमें लिखा है कि the one object of a young Hindu is to obtain an education which will fit him for an official or a professional career.
Correct.
But before the young Mohammedan is allowed to turn his thoughts to a secular edu- education instruction, he must commonly pass some years in going through a course of sacred learning.
Correct.
The Mohammedan boy therefore enters school later than the Hindu. So this is still true.
True. And that's exactly why.
And the weaponization of the language, they don't allow Urdu. Urdu को वो अलाउ नहीं करते इंग्लिश में, जैसे वो कहते हैं कि हम सेकुलर वो एजुकेशन हम पूरी तरीके से लॉक स्टॉक एंड बैरल हम नहीं लेने वाले हैं, हम अब पहले अपने जो रिलीजन है उसको अपनाएँगे, उसके बाद आपका जो बेनिफिशियल लगेगा हम वो लेंगे।
Correct. Correct. Correct.
तो जो डीकोलोनियलिटी की मजाक उड़ाते हैं बिना बात समझे, इनके लिए ये मैंने एक्सट्रैक्ट डाल रखा है।
और जो कहते हैं कि जो लैंग्वेज है वो सेक्युलर हो सकती है,
हो सकता है, आई मीन क्या, I mean I don't know what understanding of history they have.
कि अंग्रेजी में पढ़ने से कोई दिक्कत नहीं है, लैंग्वेज ऑफ इंस्ट्रक्शन, मतलब एक पढ़ाना ठीक है, आप पढ़िए, अंग्रेजी भी आनी चाहिए, बिल्कुल आनी चाहिए, क्यों नहीं आनी चाहिए, लेकिन आप उसको ऑफिशियल इंस्ट्रक्शन बनाना उसी में और अपनी लैंग्वेज के कॉस्ट पे, तो आप तो फिर भूल जाइए कि आप रूटेड रह सकते हैं।
Correct, correct, correct. I will give you a very rudimentary example. Why do some anglicized Indians feel the need to say Jesus when they have to exclaim?
हाँ, हाँ।
Ram आपके मुंह से नहीं निकलता है? Oh, may rest in peace. What is rest in peace? भाषा के साथ, उस भाषा के साथ जो संस्कृति जुड़ी होती है वो भी आपके मुंह के अंदर आ गया ना, क्योंकि आपके दिमाग में ऑलरेडी वो आ चुका है। What is rest in peace? We are not Christians. I am happy I am not a Christian. Why will I say rest in peace? When I speak of decoloniality, therefore I am saying अंग्रेजी पढ़ो, लेकिन उसके पहले आपके अंदर एक हिंदू फिल्टर डाल दो। संस्कृत सीखो या अपनी मातृभाषा सीखो, क्योंकि आपकी जो मातृभाषाएं हैं आज भी उसके, उसका संस्कृत के साथ नाता है, फॉर्चुनेटली, वेदर इट्स
और आपके संस्कृति का है ना, आपकी लोकल संस्कृति का भी है, हिंदू संस्कृति का भी है, और ऐसे मुहावरे हैं जो आपके पूर्वजों ने 2000 साल पहले ही किसी ने बनाया होगा, वो एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में आ रहे हैं।
100% करेक्ट बनाया है, तो उस कल्चर के साथ आपका एक नाता बन जाता है।
हम्म।
तब क्या होगा, जब अंग्रेजी इन्फ्लुएंस आएगा वो उस इन्फ्लुएंस के ऊपर बैठेगा and you will try and use this basic exposure as a filter. Okay, I give you an example. Our parents, at least until 7th and 8th standard, they used to study in their mother tongues.
हम्म।
उसके बाद अंग्रेजी सीखते थे। तो significantly they understand panchang, they understand tithis, they understand ragas, they understand श्राद्ध क्या होता है, they understand कि टेम्पल का कल्चर क्या होता है।
हम्म।
ऐसा नहीं कि उन्होंने अंग्रेजी सी-, नहीं सीखा, ऐसा नहीं कि उनमें से किसी ने हिंदू न्यूज़पेपर पढ़ना छोड़ दिया। They did all of that also, but their basics were crystal clear.
हम्म।
तो इसीलिए मैंने पहले पुस्तक में कहा था, आप पूरी तरह से इस अंग्रेजी पंथी को तो छोड़ नहीं सकते हैं, उस कॉम्पोजिशन को तो बदल सकते हैं एजुकेशन के द्वारा। 70-30 कीजिए, 60-40 कीजिए। आज के डेट में ये 70-30 उल्टा है। ओके, 30% भी अगर आप भारतीय हो दिमागी तरीके से या मानसिक तरीके से, गनीमत होगी।
हम्म।
That will be a too much, I mean that will be a fantastic expectation.
Yeah.
So that is what I am talking about when I speak of decoloniality. So one genius actually put out a tweet. ये मैं, I think it's important to talk about this. Pakistan में कोई फायर एक्सीडेंट हो गया था, तो some of these Muslims were standing outside the, the fire engines and the, the accident site, and ये प्रे कर रहे थे कि लेट्स से फायर अपने आप निकल जाएगा। They were saying, oh, this is what they mean by decoloniality. कोई, this is how they have decided to rubbish the entire, entire concept.
What is your superficiality comes through this entire tweet. मतलब आप एक सीरियस कॉन्सेप्ट को अपने तरीके से कैसे अपनाएंगे, ये एक स्ट्रॉमैन वाला आर्ग्यूमेंट है।
वो स्ट्रॉ मैन वाला आर्ग्यूमेंट है ना कि अपने हिसाब से आर्ग्यूमेंट बनाओ, उसी को गिरा दो, खेलते रहो खुद ही।
Correct, correct, correct. In fact, they keep saying that I've read uh, Mignolo and Walsh and all that. You know, one of the things that Mignolo and Walsh actually say is decoloniality ko, when you ask what is decoloniality, that's an incomplete question.
Hmm.
You should ask, who is it against? Where is it? Who is the affected party? And in what sphere do you wish to apply decoloniality? ये सारे सवालों का आपको जवाब देना चाहिए, इन सारे प्रश्नों का उत्तर देना पड़ेगा, तब जाके डीकोलोनियलिटी का एक पूरा पिक्चर बनता है।
हम्म।
आपने सिर्फ एक ही टर्म को, मतलब you have suddenly said decoloniality मतलब फिर से ब्राह्मणत्व को लाए। What is your, uh, what is the difference between your position and Tharoor's position and the left's position when it comes to this? You have also decided to make Brahmin bashing your pet peeve. You have also decided that Brahmanism and Hinduism are the same things. And you also decided to use the word Brahmanism. The very use of the word Brahmanism is a leftist construct.
हम्म। इसमें एक और लाइन है, the period from 1904 to 1906 was a defining one for the proponents of the two nation theory, much before the Lahore resolution of 23rd March 1940, when Pakistan's flesh and blood character was etched out.
Ji. Ji.
तो ये एक काफ़ी इंटरेस्टिंग, मैं एक्सप्लेन कर आपको बोलूँगा एक्सप्लेन करने के लिए, बट एक एडिशन मैं करना चाहूँगा कि 2004 से 2006 का पीरियड भी बहुत इंटरेस्टिंग है, एग्जैक्टली 100 ईयर्स आफ्टर दिस, कि जब हम एक दूसरे स-, मुस्लिम सेपरेटिज्म की तरफ को इंकरेज करने की तरफ बढ़ते हैं, जहाँ पे आपका ये, अ, सच्चर कमेटी आ जाती है, उसके बेसिस पे माइनॉरिटी, अ, अफेयर्स मिनिस्ट्री बनती है, आप हर तरीके के सेपरेट आप स्कॉलरशिप देते हैं, स्कीम्स चलाते हैं, 15% रिजर्वेशन आप फंड्स का देते हैं कि हर स्कीम में उनको मिलेगा, और वहीं से एक आइडियोलॉजी आती है कि नेशन के,
Hmm. Correct. Sachar Committee. Correct. और ऐसा नहीं है कि उसके बाद रेडिकलाइजेशन कम हुआ है, ज़्यादा हुआ है।
हाँ बिल्कुल, वो देख ही रहे 15 साल, और वो एक ऐसा पीरियड था सबसे ज़्यादा जो, अ, मतलब हर, हर महीने बॉम्ब ब्लास्ट होते थे, ठीक है।
करेक्ट, करेक्ट,
तो वो पीरियड से हम देखते हैं कि हाँ 100 साल में, मतलब वो एक अलग क्वेश्चन है कि 100 साल में कुछ नहीं सीखा, और फिर हम कांग्रेस पे भी आएंगे क्योंकि ये कांग्रेस ने किया 2004 से 2006 में।
करेक्ट।
तो ये, ये थोड़ा एक्सप्लेन की कि 1904 से 1906 का एक जो पीरियड है वो क्या है।
देखिए, 1904 से 6 के बीच में क्या-क्या होता है ये आप समझिए। कांग्रेस में फूट पड़ जाती है मॉडरेट्स और एक्सट्रीमिस्ट के बीच में, दैट इज नरम दल एंड गरम दल, पूरी तरह से ये स्प्लिट होना लग जाता है। That is Surat session is a very important session which is of 1907.
Hmm.
Then, uh, uh, the partition of Bengal. Then the Simla deputation. Simla deputation से लेके 1911 तक के जितने भी इवेंट्स हैं उसको बहुत ही क्लोजली आपको पढ़ना चाहिए, क्योंकि इनके अंदर पहले एक जोश भर जाता है कि हमने अलग कर दिया बंगाल को और अपने लिए हमने एक टेरिटरी हमने कायम कर ली।
हम्म।
They never expect massive resistance from Bengalis, meaning thereby the Hindus. Basically saying ये कैसे हो सकता है? Vande Mataram becomes primarily a campaign for reunification of Bengal, not for freedom of Bharat. Okay? तो ये इस मूवमेंट के फेरोसिटी को ये समझ नहीं पाते। एंड ये मूवमेंट ऐसा नहीं है कि सोडा बॉटल की तरह गैस गया तो निकल गया। It goes on and on and on until even the Congress is forced to include it as part of its resolutions.
Hmm.
And to say Swadeshi movement भी शुरू हो जाता है, बॉयकॉट मूवमेंट भी शुरू हो जाता है। कांग्रेस की जो लॉयल्टी है उसको पूरी तरह से टेस्ट कर जाते हैं, क्योंकि Congress is effectively British loyalist organisation. ये स्वदेशी के बारे में खुल के बात कर सकते हैं, लेकिन बॉयकॉट कैसे करेंगे? ये तो पूरे ब्राउन साहिब्स हैं। बॉयकॉट ये, so which is why if you look at the resolutions and the way they speak of both the movements, स्वदेशी के बारे में बात करो, बॉयकॉट के बारे में बात मत करो, because it crosses a certain line and we are not a seditious organization.
हम्म।
Our loyalist credentials must always remain unimpeachable. उस पर कोई दाग नहीं लगना चाहिए। By the time it reaches 1911, और ये करते क्या है, रीयूनाइट करते हैं बंगाल को, लेकिन बंगाल को रीशेप भी कर देते हैं, पुराना बंगाल नहीं रहा। एंड कैपिटल जो है यहां से कैलकाटा से दिल्ली बन जाता है। क्यों बनता है? क्योंकि आपने मुसलमानों के हाथ से उनका एक टेरिटरी पूरी तरह से छीन लिया। उनको खुश करने के लिए आप क्या करते हैं, मुगलों का कैपिटल क्या था? दिल्ली, तो इसलिए हम अभी दिल्ली बना देंगे कैपिटल।
दिल्ली।
जो जो अपीजमेंट, माइनॉरिटी अपीजमेंट की जो बात होती है, ये वहां से शुरू होती है,
और सेपरेट इलेक्टोरेट्स भी आ जाते हैं।
आ जाता है। सेपरेट इलेक्टोरेट्स की शिमला डिपुटेशन को आप पढ़िए। And I have appended a wonderful speech by Syed Imam, Syed Hasan Imam. According to me, he was a much more brilliant articulator of the two nation theory. जिस तरह वो दो कौमी नजरिए का विश्लेषण करते हैं, उस तरह इवन सैयद अहमद खान ने नहीं किया था।
हम्म।
और ये पूरे हिस्ट्री को मतलब शुरू करते हैं कासिम से लेके उनके कालखंड तक कि इस दो कौमी नजरिए का रेलेवेंस क्या है, what is its, what it's, वो प्रासंगिक क्यों हो जाता है उनके लिए, उस कालखंड के लिए। Brilliant exposition. He is a lawyer and therefore I love the way he talks, because whether I disagree with him, but the way he captures his point. और अपने तरफ से जितने भी लोग यही काम कर सकते थे उनका मुंह बंद किया जा रहा था कांग्रेस के अंदर
हम्म।
कि तुम गरम दल हो। Those people who are asking, तो स्वराज के डेफिनेशन पर लड़ाई चलती है। Is it for dominion status, is it for complete independence? If it is for dominion status, हमारे और बाकी कॉलोनीज के बीच का अंतर क्या होगा under the British Empire? That is the discussion that happens. तब तक भगत सिंह नहीं आए पिक्चर में। जो पूर्ण स्वराज की बात करते हैं और जो कहते हैं कि स्वराज का मतलब है पूर्ण, उनको कहते हैं कि तुम पागल हो, तुम्हें पागल खाने में भर्ती कर देना चाहिए। This is Gokhale's words to others, and Gokhale was the ideological mentor to Gandhi.
And this entire thing needs to be understood better क्योंकि when uh, uh, the guy who reunites uh, Bengal, he comes to, I, I, I'm sorry, I forget the governor general. वो आता है on the day he assumes office, he is forced to send uh, the military to the bazaars because the Muslims are ransacking the place. What I'm trying to tell you is, although they may have lost state power and although they may have, they may have lost, let's say, an armed resistance, इन्होंने स्ट्रीट को बैटलफील्ड बना दिया था।
हम्म जैसे सीए में था।
Exactly. So the street becomes the place where the hooligan starts imposing himself.
वैसे एक इंटरेस्टिंग बात नहीं है कि जब पार्टीशन हुआ तो उसके सेलिब्रेशन में दंगे होते हैं उनकी तरफ से, और जब यूनाइट करते हैं तो गुस्से में दंगे होते हैं।
Correct. Right. दंगे होते हैं, होंगे, पक्का होंगे।
तो मतलब दंगे तो होंगे, चाहे आप अच्छा काम करो चाहे गलत काम करो।
Doesn't make a difference. So standard thing, cow slaughter, raping of Hindus, uh, dis, uh, let's say desecration of idols. ये तीन चीजें हमेशा होती है।
हम्म।
So when people don't understand the sentiment behind cow slaughter, और ये let's say they even our own so-called non-left people इसको hurt किए जाते हैं without understanding इसका historical sentiment क्या है, तो sometimes you wonder that what is your entire claim to being on the non-left when on such critical non-negotiables आपके बर्ताव में और लेफ्ट के बर्ताव में एंड जिहादियों के बर्ताव में कोई अंतर ही नहीं है।
हम्म।
मैं इसको वन पॉइंट एजेंडा नहीं बना रहा हूं उनको समझने के लिए, मैं ये नहीं कह रहा हूं दिस डिफाइंस यू, बट ये एक नॉन नेगोशिएबल है। कुछ लक्ष्मण रेखाएं होती हैं जिनको लांघना गलत हो जाता है और उसके बाद ये समझ में नहीं आता कि आप इस तरफ लड़, से लड़ रहे हैं या उस तरफ से लड़ रहे हैं। So when you look at all this, 1904 to 1906 and then 1906 to 1911, मैंने इसको ऐसे ही तोड़ रखा है इस, इस पुस्तक में, very very crucial periods, and you will find the very same things as you rightly said repeating themselves.
हम्म।
The Simla deputation makes a brilliant claim, and which is a it's a must-read document, and that is exactly the Owaisi position today, that's exactly the minority position today, कि हम तादाद में कम हो सकते हैं, लेकिन हमारा representation uh, in the parliament और in the assemblies must be equal to that of the Hindu, Hindus independent of the population.
Hmm.
That is exactly the argument.
अभी अभी वो बोल रहे हैं कि कम से कम परसेंटेज की बातें कर रहे हैं कि जितना परसेंटेज है उतनी टिकट मिलनी चाहिए, उतने एमएलए बनने चाहिए, नहीं है क्यों नहीं है, आ, उस पर बातें चलती हैं।
Correct. Correct. Correct.
लेकिन एक 20% 25% का एक समय आएगा जहाँ पे वो परसेंटेज का कोई हिस्सा नहीं रहेगा।
Right. नहीं रहेगा।
अभी लॉजिकल लगता है लेकिन लॉजिकल नहीं है, वो लगेगा नहीं।
करेक्ट. मैं ये कहूंगा कि जब ये परसेंटेज की बात तब कर रहे थे, सी मैं दो चीजों को पक्का मानूंगा।
टू नेशन थियरी एक सत्य है, कड़वा हो या मीठा हो ये बाद में देखा जाएगा, ये तो सत्य है, ठीक है। अगर अब ये सत्य है तो इसके साथ आप पॉलिटिकली कैसे डील करना चाहते हैं?
ये हमारा सत्य नहीं है, लेकिन वो उनका सत्य है।
उनका तो सत्य है, है।
ये समझने में ही लोगों को है ये है कि अरे तुम तो बिगट हो, तुम कैसे कह सकते हो कि सत्य है, हम तो रह सकते हैं ना।
टाइम लगेगा। Correct.
अरे तुम रह सकते हो, अगला तो नहीं रह सकता भाई, उसको जप्पी पाओगे क्या जा, जानबूझ के।
So once you accept that ये एक रियलिटी है, उनके तरफ से अगर ये रियलिटी बन जाता है, इसका मतलब ये है कि हर चीज में ये वीटो होगा, ठीक है।
हम्म।
Then there are only two ways forward, accommodate करना या ना करना। अकोमोडेट ना करने का मतलब क्या है? सिविल वॉर। और अकोमोडेट करने का मतलब क्या है कि हर जो वीटो का पावर रखता है, जब आप उसको अकोमोडेट करने की बात करते हैं तब अकोमोडेशन उसी के टर्म्स पे होगा।
हम्म।
There is no other option. जो कह रहा है कि जिसकी लाठी उसकी भैंस, और हमेशा हाथ में ये लाठी और तलवार पकड़ के बैठे हैं, then he will decide the terms of engagement and the conclusion of the negotiation also.
बिल्कुल।
And that's exactly what was happening. The extent to which home rule movement के लिए तिलक और बाकी सब बैठ के इनको कन्विंस करते हैं कि आप एटलीस्ट इतना तो मान जाओ, इतना तो मान जाओ, इनको मिल रहा था। They were getting 30%, 40%, much more than the percentage of their population in several states and provinces.
जो नेहरू और उसका Hmm,
Correct. In fact, not even at that time, it's not even Jawaharlal Nehru, it's Motilal Nehru, right?
Motilal, hmm.
So you will realize <coughs> that the discussion that we have on so-called minority majority debates today is a restatement of the two-nation theory only. इसका और कोई देखने का नजरिया हो ही नहीं सकता है, क्योंकि आपकी मांगे अलग नहीं है, आपके सोचने का नजरिया अलग नहीं है, सिर्फ लेबल्स बदल गए हैं।
हम्म।
That's the entire point. So in the beginning of the book मैं तो ये कह रहा हूं ना कि जो मेजॉरिटी माइनॉरिटी डिबेट्स हैं, इसका टू नेशन थियरी के साथ कोई ताल्लुक है या नहीं? Is it a continuum of the same thing? I am saying it is.
हम्म। आखिरी में मेरा जो सवाल है, उसके बाद थोड़े दो चार को सवाल जो हैं लोगों के भी हैं।
जी
आ, इसमें ये है कि कांग्रेस की जो डीएनए है, वो सोच जो शुरू से अठारह सौ सतासी का जो सेशन होता है उसमें पहला ही ये है कि आप हमारे साथ आ जाओ।
जी,
मुस्लिमों को कहते हैं कि आप हमारे साथ आ जाओ, हम काउ स्लॉटर पे, मतलब खुद ही खुद ही उनकी तरफ से कोई वो नहीं आया है, हाँ वो खुद ही इनकी तरफ से आता है कि हम काउ स्लॉटर के ऊपर कॉम्प्रोमाइज़ कर लेते हैं।
हम ये बात नहीं छेड़ेंगे, कर लेंगे।
ये मैं अभी जैसे अभी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में केजरीवाल ने कहा कि जो नोट हैं उनके ऊपर लक्ष्मी जी और गणेश जी का फोटो होना चाहिए।
हम्म, गणेश जी, जी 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 जी,
अब कांग्रेस की तरफ से बात आती है कि अच्छा जीसस और उसका मोहम्मद का भी, मतलब वो अलग बात है कि मोहम्मद का लगाओगे तो क्यों क्या होगा, <laughs> बट ये इनका पहला पहला रिएक्शन ही ये है।
करेक्ट।
सोच रहे हो क्या ये डीएनए, ये डीएनए क्या है भाई? और इससे इससे रिलेटेड एक एक बंदे ने सवाल भी पूछा है कमेंट्स में कि ये क्या सर, मतलब लोगों की ही कमी है, हमारे जो लीडर्स बनते हैं उनकी ही कमी है, या फिर सोसाइटी की भी दिक्कत है?
हाँ, देखिए, 1885 में जब कांग्रेस फॉर्म होता है तब तक 50 साल हो जाता है अंग्रेजी एजुकेशन को भारत में इंट्रोड्यूस किए एंड जिसको आप सेलिब्रेट किए जाते हैं।
हम्म।
सो, मेरे कमेंट्स ऑन राजा राम मोहन रॉय पे बहुत सारे लोगों को गुस्सा है कि देखिए ये जो आपका वन पॉइंट एजेंडा होता है इनको देखने का, ये गलत है, क्योंकि ये घर पे गाँव लेट्स से गाय रखते थे और ये हर जगह पे जाके संध्या वंदन करते थे।
हम्म।
All that you have to realise, आपके पर्सनल लाइफ में चाहे आप ऐसे हों, लेकिन जब आप पब्लिक लाइफ में आके जब आप बात करते हैं, कम्युनिटी की बात करते हैं, तब आपने क्या किया?
हम्म।
So I give an example. क्या आपका कहना यह हो सकता है कि कांग्रेस में जितने भी हिंदू लीडर्स हैं, जो जिनका आइडेंटिटी हिंदू है, वो कम हिंदू हैं पर्सनल लाइफ में?
हम्म।
ओके, टीआरएस के जो प्रेसिडेंट हैं या फिर अभी तेलंगाना के जो चीफ मिनिस्टर हैं KCR, he is a very staunch Hindu in his personal life.
बिल्कुल।
I am not going to sit and use that as an excuse to give him a free pass जब ये कम्युनिटी के साथ उल्टा सीधा करते हैं।
इसीलिए वो जो हिंदू और हिंदुत्व का जो अंतर है, जो सावरकर ने समझाया था कि हिंदुत्व जो है वो हिंदू धर्म का एक, हिंदू धर्म जो है वो एक छोटा हिस्सा है हिंदुत्व का।
करेक्ट, करेक्ट। आप हिंदू हो सकते हैं, लेकिन अगर आपको हिंदुत्व की जो वैल्यू है अगर वो आपको समझ में नहीं आती है, then that means you will be personally a good Hindu, politically a terrible Hindu.
हम्म। Hmm.
And which is why as far as Raja Ram Mohan Roy is concerned, इनको जब भी आप सैयद अहमद खान के साथ कंपेयर करते हैं, आप सैयद अहमद खान को बेहतर पाएंगे अपनी कम्युनिटी के लिए, because he made sure कि दोनों एजुकेशन हो, विच इज बोथ उर्दू और फारसी education, Arabic education and English education. And ये कह रहे हैं आप अंग्रेजी इसलिए सीखेंगे ताकि आप एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर को वापस लेंगे अपने हाथ में, ताकि हिंदू पावर में ना आ जाए।
हम्म।
हिंदुओं का यह नजरिया नहीं था व्हेन दे एंटर्ड। इनको तो यूरोपियन क्लब्स में जाना था, जिम खाने में बैठना था, इनको उनके साथ शराब पीनी थी। And who are the people who actually decided to do this? जब हम कास्ट की बात करते हैं ये सारी चीजें भी देखनी पड़ेंगी। Who are the people who first made these choices? These are uncomfortable realities, unfortunately so. I will blame the British man for keeping the door open, but it was our decision to enter into that particular place. Other communities had the option of not entering that particular place and they took that particular decision. लेकिन आपको ये लगता है ये तो पिछड़े रह गए, ये डेवलपमेंट के रेस में ये पीछे रह गए। What are you talking about? आपका डेवलपमेंट आपको इस आपकी संस्कृति के कॉस्ट पे मिला है। You have paid that price. आपके हाथ में डेवलपमेंट भी हो सकता था, आपकी संस्कृति भी हो सकती थी, लेकिन आपने इसको जीरो से जीरो सम गेम आपने बनाया। So to answer your question, the problem is with our inability to retain our roots and also to engage with the rest of the world. So it is almost as if when we say you have to engage with the world, you have to give up your roots. And if you choose to, let's say, uh, hug your roots, you have to give up modernity, so-called modernity.
हम्म। और ये तो आज भी है ना, जो आज भी हम बच्चों को स्कूल भेजते हैं तो यही रहता है कि हाँ ये इंजीनियर बनेगा, ये कोई एजुकेशन घर पे तो मिलती ही नहीं है धर्म की, बाहर का तो कुछ स्कोप है ही नहीं।
ये एक करेक्ट घर पे नहीं है, धर्म की नहीं है, बाहर का नहीं है नहीं है। आप इसको क्रिश्चियन स्कूल भेजोगे, किस धर्म का मिलेगा इसको?
हम्म।
So you can't just blame the politician, you have to blame the fact that the society ultimately took a call that हम इस दिशा में जाएंगे।
हम्म।
और जो ये कह रहे थे ये गलत है, उनको कितना सपोर्ट मिला, चाहे वो रेवोल्यूशनरीज हो या फिर एक्सट्रीमिस्ट हो, that is a reflection of the Hindu society's commitment to its own dharma. So it is ultimately a reflection of the society's decisions, good, bad or ugly.
एक डेन के करके किसी ने कमेंट किया है कि आपने पहले चैप्टर में वही जो वहाबी नेटवर्क, अ, बरेलवी का वो बनाया था, तो उसमें इनका सवाल है कि क्या वहाँ पे जो ह-, हमारे जो लोग थे, हिंदू सोसाइटी थी, हिंदू समाज था या हमारे लीडर्स थे, क्या वो देख नहीं रहे थे कि ये क्या हो रहा है?
हाँ।
क्या वो खड़े नहीं हो रहे थे? एक पैरेलल कुछ उनको वो जागृत नहीं हो रहे थे? क्या कर रहे थे वो, उन्होंने क्या किया, उसका क्या रिस्पॉन्स क्या था?
देखिए, uh, if you're looking at, uh, Barelvi's period, he dies in which year? In 1846 or something, है ना? That's what I think I've given, है ना?
hmm, hmm, या, या।
Uh, ये बालाकोट में मरते हैं। तो you have to realize that around that period, I think
और 1816 के आसपास ये शुरू होता है।
शुरू होता है, right? And, uh, the Hindu society, I think, is more interested in trying to engage or let's say deal with the British colonizer.
Hmm,
And आप ये भी मान के चलिए that as far as the Barelvi movement is concerned or, uh, the Wahhabi movement is concerned, a good part of it was under the radar.
हम्म,
हवाला नेटवर्क्स जैसे एस्टैब्लिश हुए थे उस मूवमेंट के दौरान, ताकि पैसा जो है एक्सचेंज हो, ट्रांजैक्शन जो है एक्सचेंज हो without the knowledge of the government, वो नेटवर्क्स आज तक काम करते हैं। You have to realize this. Monetary transactions जो हो या फिर सेफ हाउसेस एस्टैब्लिश करना जो है, all of these, let's say these infrastructural issues and points were created during that particular period. For the better part of it until 1852, मतलब 1852 तक ब्रिटिश गवर्नमेंट को भी ठीक से नहीं पता होता कि हो क्या रहा है यहाँ पे।
हम्म।
Okay, I'll give you an example. जब हम अतीत में बात करते हैं तो ऐसा लगता है कि सोसाइटी सोई हुई थी, ये क्या हो रहा था। Okay, let's bring it to the present.
हाँ, वो अभी भी सो ही रही है।
<laughs> आज के डेट में क्या हो रहा है, आपको क्या लगता है?
<laughs> वही। हाँ।
आपके इर्द गिर्द जब लोग जाके स्लीपर सेल एस्टैब्लिश करते हैं, आज अब कोयम्बतूर में जो हुआ था, that man was known, Mubeen, he was known for, so he was known to so many people.
hmm,
Some people who I know have clearly said he had issued death threats to them for their work. When all of this is happening, the culprits of 1998 bomb blasts have been rehabilitated under the auspices of the party which is currently in power in Tamil Nadu.
हम्म,
उनके लिए घर बनाया, उनके लिए वकीलों का इंतजाम किया, ये सब ये कौन कर रहा है? तब तो आप पावर में नहीं थे, आज तो आप पावर में हो।
हम्म,
पावर में आने के बाद भी ये आपका मतलब रिस्पॉन्स है।
So you have to look at the fundamental problems in our society, which is Hindutva का बेसिक रोल ये है, it's not to kill your local identities, लेकिन ये कहना कि लोकल आइडेंटिटी के, के ऊपर उठकर आप हिंदू आइडेंटिटी को थोड़ा प्राधान्य दो। So there is a popular saying in Telugu which is used in, let's say, in, uh, in circles which are effectively Hindutvavadi, which is to say, uh, Gadapa lopala, uh, kulam, Gadapa baita Hindu, which means घर के दहलीज के अंदर आपकी जाति रहेगी, घर के दहलीज के बाहर हिंदू आइडेंटिटी रहेगी।
हम्म।
ये जो, uh, रियलाइजेशन है ये थोड़ा स्लो आया है हम में अंदर, हमारे अंदर। But I tell you one more thing, then you have to ask yourself a simple question. British man के आने से पहले तो ये लड़ाइयाँ जब लड़ रहे थे, क्या लोग जात पात में मतलब बटे हुए थे? शिवाजी को जब लोग सपोर्ट कर रहे थे या किसी और को सपोर्ट कर रहे थे, क्या लोग जाति को देखकर सपोर्ट कर रहे थे? There may be minor, let's say, disagreements here and there, but it's not as if किसी ने कहा कि मैं पिछड़ा हूँ या हूँ वो हूँ, I will not support Shivaji. Those discussions have started only after the white Christian colonizer comes in and starts introducing certain theories.
Hmm.
So I think we need to perhaps reanalyze this particular period कि हम उस, उस कालखंड में सुप्त क्यों थे, सोए क्यों थे, और आज भी हम सुप्त क्यों हैं।
हम्म।
So which is why Hindutva as an ideology is, its job is to reawaken and to create a larger bond, or let's say revive a larger bond, जो धार्मिक बॉन्ड्स हैं कि भाषा, प्रांत या जाति के बेसिस पे आप बट मत जाओ। इनका अपना महत्व है आपके शादियों में, आपके लोकल संस्कृति में। जब आपको अपने आप को बचाने की बात होती है, आपके बचाव की बात होती है, तब आप बात करेंगे हिंदू के तौर पे।
हम्म।
That I think is the greatest contribution of Hindutva.
एक जी जी करके हैं, वो कह रहे हैं <laughs> कि आ, ये अभी भी पढ़ रहे हैं पुस्तक को, तो ये कह रहे हैं कि आप कह रहे हैं कि इस्लाम में जो रिफॉर्म है वो तो नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है अगर इस तरीके से जो हिस्ट्री देखें हम, आ, तो उस हिसाब से और रिफॉर्म्स को जो बात करते हैं क्या उनके ऊपर विश्वास करना चाहिए या क्या मतलब आगे का रास्ता क्या है?
<laughs> हाँ जी जी।
अगर टू नेशन थ्योरी सत्य है, अगर रिफॉर्म्स पॉसिबल नहीं है तो फिर रास्ता क्या है?
See, I will certainly give the benefit of the doubt to anyone who says कि इस्लाम के अंदर रिफॉर्म पॉसिबल है, लेकिन मैं एक पोजीशन ऑफ कॉशन से ऑपरेट करूंगा, विच इज टू से अगर मुझे अपने लोगों के बचाव और उनके बचाव के बीच में चुनाव करना पड़े तो मैं अपने लोगों के बचाव में पहले खड़ा हो जाऊंगा।
हम्म। हम्म।
एंड अगर उनका रिफॉर्म यह कहता है कि आप भी कुछ छोड़ दो और आपके जो नॉन नेगोशिएबल्स हैं आप भी थोड़ा कॉम्प्रोमाइज़ कर जाओ।
हम्म।
तो मैं ये कहूँगा समझौता अभी हमारे हम हमारे तरफ से नहीं होना चाहिए, हमने बहुत समझौता कर लिया है। I will give you simple example. ये खालिद बेग और आमना अंसारी बेगम के इस पॉडकास्ट में मैं गया था, यूसीसी की बात हुई थी, at the same time places of worship act की बात हुई थी, और मुझसे ये कहा गया था कि आपके हिसाब से यूसीसी क्या होना चाहिए।
हाँ। हम्म।
तो मैंने कहा कि अगर किसी भी हिंदू स्कूल ऑफ सक्सेशन को उठा के सब पे थोपा जाए तो मेरे लिए वो यू, वो यूसीसी मेरे लिए एक्सेप्टेबल है।
अच्छा, आपने बोला।
<laughs> मैंने बोल दिया था। तो ये they were slightly taken aback, लेकिन आ, क्या आपको नहीं लगता है कि भारत धर्म से ऊपर है? मैंने कहा भारत धर्म से ऊपर है, ये आप लोग क्यों नहीं कहते हैं, आपके मजहब के ऊपर है। दूसरा, हमारे लिए भारत और हमारा धर्म एक ही है, क्योंकि जहां धर्म है वहीं देश है हमारे लिए। तो हमारे तरफ से कोई कॉम्प्रोमाइज की उम्मीद अभी रखना छोड़ दीजिए आप, because it is for you to show that.
हम्म।
हर बार हिंदू तो कॉम्प्रोमाइज किया जा रहा है।
हम्म।
तो जब प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट की बात हुई तो उन्होंने मुझसे पूछा कि what is going to be your position. I said peace is not going to be possible as long as every occupied site is not uh, returned.
Hmm.
Because I think some people,
And we are, it's not just limited to 3.
no, it's not limited to three. मैंने कहा साढ़े चालीस हज़ार या उसे एक लाख हो जो भी है वापस दे दो।
Hmm.
Because I think some people, उनका ये टेंडेंसी होता है कि आप किसी और के पॉडकास्ट में गए, you want to be nice, you want to be cordial, you be civil, but you don't need to negotiate on what is non negotiable. इस पोजिशन को, इस इंट्रांसिजेंस को, इस लेट्स से इस mindset को हिंदू दिमाग के अंदर घुसाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हमारा स्टार्टिंग पॉइंट ऑफ नेगोशिएशन होता है कॉम्प्रोमाइज से।
हम्म।
आप अपनी जगह पे अड़े रहिए, खड़े रहिए, दूसरे को बदलने दीजिए।
हम्म।
हम क्यों हमेशा कॉम्प्रोमाइज करते रहें? कितने साल और कॉम्प्रोमाइज करेंगे? कॉम्प्रोमाइज का नतीजा आपने भुगत लिया, आपके सामने है आज, और क्या चाहिए?
बिल्कुल। अ, बहुत लोग ये भी पूछ रहे हैं कि ऑडियो बुक का कोई, अ, प्लान है क्या?
देखिए, पहले पुस्तक का तो एक ऑडिबल निकलना चाहिए, लेकिन उस पर थोड़ा टाइम लगेगा because my professional commitments are are literally occupying my space at this this point.
Hmm.
All these, uh, the last two years I've juggled books alongside my crazy professional commitments. Each day, seven to eight hearings with all that and my family commitments and all that. So I will do this step by step.
But एक रिक्वेस्ट है कि जब भी, भी ऑडियो आप करें तो आप खुद ही उसको नरेट करें तो बेटर है।
100%, इसीलिए तो देरी हो रही है, because people are clear that it has to come out in my voice.
हाँ।
But most importantly, मैं क्या करूँगा, कंटेंट को रैशनलाइज करूँगा।
हाँ, वो अच्छा रहेगा।
सारे एक्सट्रैक्ट्स को थोड़ी मैं पढ़ता बैठूँगा वहाँ पे।
बिल्कुल।
So I will skip it, and that itself requires a trimming down of the manuscript before I think of an audible. तो वो थोड़ा टाइम तो लगेगा, पहले लोगों को पढ़ना आना चाहिए।
हम्म। हिंदी वाली कब आ रही है? अभी रिलीज़ तो हो गई मेरे ख्याल से।
तो तेलुगु जो है वो पहले, सॉरी हिंदी जो है पहले रिलीज हो जाएगी इस महीने of the first book, एंड फर्स्ट बुक का जो तेलुगु वर्जन है वो एक महीने के, sorry next month it will be released.
पहली वाली। ठीक है।
इसका काम थोड़ा आने दीजिए, थोड़ा टाइम तो है।
आ, इसका कितना सेल हो गया है अभी?
सो,
एक लाख का तो आपका देख लिया हमने टोटल सेलिब्रेशन।
जी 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 टोटल एक लाख से ज़्यादा हो चुका है दोनों का मिला।
एक लाख तो उसी का हो गया था।
सो, uh, इसका जो है पहला प्रिंट रन पच्चीस हज़ार का ख़त्म हो चुका है।
अच्छा।
दूसरा प्रिंट रन जो है दस हज़ार का है, उसमें I am told about forty forty five percent is already done.
चलो।
So this is obviously doing better than the first book, but this book is still on the second position because the first book is still on the first position. ये हट नहीं रहा है वहाँ से, बिकॉज इसी जो इस बुक को अभी पढ़ना चाहते हैं, so around 14,500 copies of the first book, they've been selling like this at about 5,000 to 6,000 copies a month.
हाँ। वो पहले जाएँगे।
So my prediction is ये धीरे ऊपर जाएगा क्योंकि पहले लोग जो है उसको ख़त्म करेंगे।
लोग उस पे ज़्यादा फोकस।
But even going by the standards at this stage, it took about uh, four months for the sale of the first book to exhaust about 25,000 copies.
हम्म।
ये तो दो महीने के अंदर हो गया था, from 23rd of August to 5th of October on uh, Vijayadashami day हो गया था। So in terms of volumes it's doing well, but take it from me, ये पिकअप करेगा और थोड़ा।
अगली पुस्तक का रंग सफ़ेद होगा। हाँ हाँ।
<laughs>
चलिए बहुत बहुत धन्यवाद sir, thank you so much.
धन्यवाद, धन्यवाद। Thank you so much, thank you.